तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे कि आप कोई भी बैक लॉन पे फाइनेंस करवाना चाहते हैं तो आपको क्या-क्या डोक्यमेंट लगेगा साथ में कितना बनेगा कितना डाउन पेमेंट करना पड़ेगा और सभी चार्ज कितना आपको लग जाएगा गैजर अगर 2022 में अगर कोई भी बैक आप लॉन पे परचेज करना चाहते हैं तो मैं इस वीडियो के अंदर आपको एक कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं जिससे आप क इरेंटीटीटीव प्रोस में आप क्या-क्या डाल सकती हो फिर्ष नमर देखें हिए तो अधार करड़ आप ड़ाल सकते हो इसके अलावे आप पेन कार्ट भी डाल सकते हो और यह आपके पास ड्राइबरी लासेंस है वह आपको देना ही पड़ेगा लेकिन लीड से यहां पर और दे न चाहते हो तो अब डे सकते हो नहीं तो नहीं दे सकते तो इसके अलाबे आप देखे तो सेकंड में Iímla पीर सेक्ट में हैं एड्रेस पूप में आप क्या क्या दर सकते हो तो फर्ष्ट है पासब अगर आपके पासपर्ट है तो वह आप दे शकते हो इसके अलावे ज़ब है अगर याप पे पर लगा द्रेस पुल में और यहां पर काड की बात करें तो रासन कार्ड भी यहाँ पर आपका उससे भी काम चल जाएगा ठीक है थर्ड नमर देखें तो थर्ड नमर में आपको पासवर्ड साइज का फोटो मांगा जाएगा तो आप अपने हिसाब से लिए जाएगा तो यहां पर आपके पास त्री मौंट का दे सकते हैं और अगर आपको लगता है कि मैंने ट्री मौंट में अच्छा नहीं किया है तो आप लाश्ट सेब्स स्वड़ी लाश्ट का आप दे सकते हो ठीक है इसके अलावा देखें तो फाइब नमर में आपको अगर आप इंकम टैक्स वरते हो तो यहां पी वह भी आप कर सकते हो उसकी व लगा सकते हो ठीक है इतनी डियोक्यूमेंट आपको जरूरत है अगर आप किसी बैक को फाइनेंस कराना चाहती हो ठीक है इसके अरावे आपको क्या करना है सबसे पहले यह जानेगी कि कि आपको डाउन पेँमेंट कितना करना है तो चलिए मौईल के सकीन पी ले चलते हैं वह later पे हम ले चलते हैं और वहाँ पर आपको दिखाते हैं कि कैसे कैसे down payment होता है down payment इसके अलावे जो कितने time के लिए आप ले सकते हो और extra charge कैसे लगते हैं और सारे चीज़ को calculation में यहाँ पर करके loon, EMI Calculator ठीक है, Ihrer tab कि लिजे, are calculate टैप किझे इसके बाद आपको क्या करना यहां पर search कर लेना है Tewash Kenny के बाद आपको एक website देखनी को मिल जा Prix आपको कीजिए इस पर क्या कीजिए Click कर लिबेजिए तो मैं यहां पर click कर लेता हूं इस website को open होने देते हैं तो इसके बाद यह website जो आप यहां पर इस तरीके का interface आपको देखने को मिल जाएगा यहां पर देखेंगे तो फर्स्टůापशन में हाँ मॉडल सेलग्त कर नहीं है और वेडि Almost यहां पर सेलेक्ट करने है तो नीचे में आपको बहुत सारे option देखने को मिल जाएगा सुकाजर यहाँ पे यह जो option देखने को मिल यह यह पर तीन option उसमें क्या करना होता है आपको select करना होता ठीक है यहाँ पर brand में select कर लेता हूं जिसी brand का मुझे चाहिए hero का चाहिए honda का चाहिए बजाज का चाहिए, यहाँ पर बहुत सारे option देखने को मिल जाएगा, आपको जो भी brand यहाँ पर पसंद है, या जिस भी brand का आपको back चाहिए, वो आपको कह करना है, यहाँ पर select करना है, तो मैं यहाँ पर TBS select कर देता हूँ, TBS select करने के बाद आपको model select करना होता है, तो second नम variant देखने को आपको मिल जाएगा, तो simple variant पर जाएगे, यहाँ पर font text है, real text है, तो मैं font text पर ही रहने देता हूँ, ठीक है, तो इस पर मैंने click कर लिया, इसके बाद यह अपडेट होंगे, इसका कुछ image आ जाएगा, और यहाँ पर price बगेरा आ जाएगी, तो यहाँ पर आपको देखिए, यहाँ पर on road price आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर देखिए, तो on road price जो है, एक लाख 25,346 रुपे आपको on road price देखने को मिल जाएगा, ठीक है, तो अगर आप मालो, यहाँ पर 30% आपको जैसे मालो की यहाँ पर एक लाख 25,346 है, तो इसका 30% आ यहां पे करना होता है इसके अलाबे प्रियर्ट्स की बात करें तो आप एक साल के लिए ले सकते हो एक साल के लिए ले सकते हो ठीक है यहां आप這邊 कर देता हूं S1 10 पर यहां l 이हां पर किलेता हूं और यहां पर दया है कर दिया है करने के बाद यहां पर आपको नीचे में आ जाना है अगर आप एक سाल के लेते हो एक साल के लिए अगर आप लेना चाहते हो यहां पर देखे इसकी जो रोड़ प्राइस थी एक लाग पचीस हजार तेन सो शारी सुरूपे आपका जो लोन एमाउंट बच जाएगा पचास जार रुपे डाउन पेमेंट आपने किया है तो लोन एमाउंट कितना बच लग जाएगा ठीक है यहीं पर मौंतली का इमाउंट की बात करें तो इमाउंट जो आपका पर मौंत लगेगा वह 7396 रुपे आपको पर मौंत तक जम्मा करना है ठीक है कब तक एक महिन सौरी एक साल तक ठीक है अगर आप मालों की तीन साल के लिए लिए तो यहां पे मैं 75,340 रुपे बढ़ जाएगा ठीक है इसके आपको पेमेंट जो करना पड़ेगा वह 75,000 के बदले आपको 115,596 रुपे इसके हिसाब से देखे तो आपको 40,250 रुपे जो है आपको एक्स्टा लग जाएगा और पर मौंत जो इमा आपकी बनेगी वह 3,211 रुपे आपको प पड़ेगा ठीक है और जो इंट्रेस्ट है वह कम लगेगा तो आप कम टाइम में लोगे जिसे आठाड़ा मेने के लोगे तो यहां पर देखो कि 5000 रुपे आपको इमा भड़ना पर रहा है लेकिन जो इंट्रेस्ट है वह आपको जो एक्स्टा पैसा लग रहा है वह 20,000 ल अगर आप कम लेते हो तो आपको जो पर मौन इमा बनेगी बो जादा बनेगी ठीक है तो आप अपने हिसाब से देख लो कि किस तरीके से आप इमा भड़ सकते हो तो इस तरीके से आप फाइंड कर पाओगे किसी बैकक कैसे आपको लौन पर पर्चेज करना है डान आपको 30% तक मांगा जाता है ठीक है इसके अलावे सीविले स्कोर आपका अच्छा खासा रहता है तो वैक फाइनस होने में आपका कोई प्रावलम नहीं होती है ठीक है अगर आपका सीविले स्कोर खराब हो जाता है तो उसमें थोड़ी से प्रावलम आ सकती है तो मैं next वीडियो में सारे चार्ज जो होते हैं कुछ आपको processing fee भी लगती है और भी छोटे छोटे से चार्ज लगते हैं तो मैं next वीडियो में आपको बताऊँगा कि कौन कौन से ऐसे चार्ज हैं जो आपके वैक finance में लगता है तो गैजर आज कि इस वीडियो के लिए इतना ही अगर वीडियो पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लिजे और all notification पर भी क्लिक किजे क्योंकि मैं इस तरीके का वीडियो साथ में text related वीडियो अपलोड करता रहता अपने चैन जितना है नन्यव अपलोड़ करवादान ही बार आए तो खुप प्रेस कर दोड़ कर दो प्रेस कर वीडियो था तो उबे यडियो बार आए शैंव्पलोड गल्का पर नवां बाएटि नवारान अचैनल को प्रेस के साथ